नमस्कार, कैसे हैं आप और आपका परिवार। मैं Deepram Mahawar, motivational speaker और लाइफ कोच। आज का जो हमारा जो टॉपिक है, small changes become big changes. कई बार क्या है कि छोटे छोटे जो बदलाव बड़े बदलाव में बदल जाते हैं। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपका फिर से हमारा जो घर है, इसमें जो बगीचा है, इसमें जो बहुत सारे जो पेड़ पौधे लगे हुए हैं, इसमें आपका स्वागत है। आप भी अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाएं। हमने हमारे घर के बगीचे में 150 से ज़्यादा पेड़ पौधे लगा रखे हैं। तो आज का जो टॉपिक है वह है बदलाव। तो बदलाव एक छोटी सी कहानी, क्योंकि कहानियाँ हमारी ज़िंदगी को बदल सकती हैं। तो एक कहानी से हम शुरुआत करते हैं कि एक मतलब गांव था, वहाँ पर एक तालाब था। तो वहाँ पर जो बाहर जो तालाब के किनारे किनारे जो गांव में जो एक लड़का था वो रोज़ाना घूमने जाया करता था। तो लड़का जब घूमने जाया करता था तो तालाब के किनारे वो एक जो बुजुर्ग महिला थी वो उनको रोज़ वहाँ पर देखा करता था। तो उसने जब पास जाके देखा तो वो जो कछुए जो हैं तो उनके ऊपर जो पीठ के ऊपर जो मिट्टी जमी होती है उसको धीरे धीरे उसको साफ करती थी। तो लड़के ने एक दिन देखा, दो दिन देखा, तीन दिन देखा, तो उसे रहा नहीं गया। तो एक दिन वो लड़का उस जो बुजुर्ग महिला थी वो उसके पास आया और उन्होंने उससे पूछा कि अम्मा जी, मैं आपको रोज़ यहाँ पर तालाब के किनारे देखता हूँ और आप कई कई घंटों तक यहाँ पर बैठी रहती हैं, और आप जो मैं देखता हूँ कि आप जो कछुआ है वो कछुआ है तो इनके ऊपर जो रेत जमी हुई है, जो मिट्टी जमी हुई है, उसको आप साफ करती हैं, तो आप ऐसा क्यों करती हैं, ये क्या कारण है इसका? तो उसने महिला ने बड़ी मतलब असरदार जिसको हम कह सकते हैं जवाब दिया उस लड़के को। उसने कहा कि जो कछुआ जो है इनके ऊपर जो मिट्टी जो जम जाती है, इस मिट्टी की वजह से इनको जो पानी है उसके अंदर तैरने में परेशानी होती है। यदि मैं इस मिट्टी को हटा दूंगी तो ये हो सकता है कि मेरे इस छोटे से प्रयास से ये और बेहतर ज़िंदगी जी सके। तो उस लड़के ने उत्सुकतापूर्वक उस बुजुर्ग महिला से कहा कि अम्मा जी, कि आप यहाँ पर तो ढेर सारे कछुए हैं, आप सबकी मिट्टी हटा नहीं सकती, और इससे आपका जो छोटा सा जो प्रयास है, आप दिन भर में कितने कछुओं को मतलब जो दिन में जो कई घंटे आप जो काम करती हैं, जो कर्म करती हैं, जो प्रयास करती हैं, इससे कितने कछुओं की आप मिट्टी को हटा पाएंगी? तो और बाकी के कछुओं की तो हटा नहीं पाएंगी और वो कम जिंदगी में मर जाएंगे और जल्दी मौत को प्राप्त हो जाएंगे। तो उस महिला ने बड़ा ही सुंदर जवाब दिया, बहुत ही सुंदर। तो महिला ने बड़ा ही संक्षिप्त और असरदार जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भले ही मेरे कर्म से, भले ही मेरे इस प्रयास से दुनिया में कोई बड़ा बदलाव नहीं आएगा, लेकिन सोचो इस एक कछुए की ज़िंदगी में तो बदलाव आएगा ही। तो क्यों हम छोटे बदलाव से ही शुरुआत करें। तो देखिए, हमें कई बार ज़िंदगी के अंदर जो छोटी छोटी चीज़ें बहुत बड़ा सबक हमें दे देती हैं। तो हम टाइम टू टाइम कहानियों के माध्यम से एक Motivation संदेश देने की हम कोशिश करते हैं। तो इस कहानी से भी हम सबको एक संदेश हमें मिला होगा कि हम छोटे छोटे प्रयास ही करें। Small changes become big changes. इसके ऊपर हमने एक कहानी भी बहुत पहले हमने एक शेयर की थी यूट्यूब पर। उस कहानी का नाम है इससे क्या फ़र्क पड़ता है। एक छोटे से बच्चे की थी, वो भी समुद्र किनारे रोज़ाना अपने जो कछुए उसके जो हाथ में जो आते थे उनको समुद्र के अंदर फेंकता था। उस कहानी को आप मेरे यूट्यूब चैनल पर आप देख सकते हैं, जिसका नाम है इससे क्या फ़र्क पड़ता है। तो आपने इस वीडियो को देखा, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया और धन्यवाद। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें, अपनी अनमोल प्रतिक्रियाएं दें और नोटिफिकेशन के लिए बेल के बटन को दबाएं। इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि हमने motivation बुक एक तैयार की है, जो कि विशेषकर विद्यार्थियों के लिए बहुत ही उपयोगी हो सकती है। इसमें सफलता कैसे प्राप्त करें, सफलता के तरीके, और इसके अंदर और भी बहुत सारे आर्टिकल हैं, जैसे कि सीक्रेट ऑफ happiness, जीने की कला और महिला सशक्तिकरण। तो मैं जहाँ कहीं भी motivational speech देने जाता हूँ, इसको मैं निःशुल्क प्रोवाइड करता हूँ। यदि आपको भी चाहिए तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं और आप मुझे ईमेल आईडी भी दे सकते हैं, जिससे कि मैं आपको सॉफ्ट कॉपी इसकी भेज सकूँ। और मैं आप सबसे निवेदन करूँगा कि आप ये जो मेरी motivation बुक है, इसको आप यदि मेरे मिशन और विजन में साथ देना चाहते हैं तो आप भी इसको कम से कम 10 लोगों को दें और इस मिशन को आगे बढ़ाएं। Thank you so much.